हेलो एवरीवन, स्वागते आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWD जॉप में कस्तूर्वा गांधी बालिका विध्याले से वेकेंसी के नोटिफिकेशन बिल्कुल आना स्टार्ट हो गए है जो भी कैंडिडेट इन विध्यालेों में पढ़ाने के इच्छुक हैं अब जो है इसमें सैलरी दी जाती थी अब जो है इसमें सैलरी बड़ी है 24,200 सैलरी हो गई है साथ में यहाँ पर रेजिदेंस आवास जो है वो फ्री है आयू योगेता चैन प्रक्रिया क्या रहेगी पूरा प्रॉसेस समझेंगे नोटिफिकेशन देखेंगे एप्लिकेशन फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है कैसे फिल करना है किस एड्रस पर भेजना है कब तक भेज सकते हैं वो सारी चीज़े में आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाली हूँ तो ओफिशल वेबसाइट पर चले हैं सबसे ऊपर आप लोगों को टाइटल में नजर आएगा रिकूट्मेंट सेक्शन में ही बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट स्टार्टिंग डेट 20 जुलाई 2024 है और एंडिंग डेट 31 जुलाई 2024 बहारी राज्य के कैंडिडेट जो है वो विसेज दिहान दें कई कैंडिडेट कहते हैं कि हमारा एप्पिकिशन फॉर्म जो हमने फिल किया लेकिन कोई सूचना नहीं आई अभी जो है यहाँ पर स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट ही करना होता है अगर आप दूर रहते हैं तो ऐसे में आप लोगों को 3-4 दिन का समय तो चाहिए ही होता है तो लास्ट डेट 31 जुलाई 2024 है आज वीडियो देख रहे है अगर आपका सब्जेक्ट है अपलाए करेंगे आप तो अगर आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल अपलाए करना चाहिए ठीक है कोई फीस नहीं है कोई एक्जाम कोई इंटर्व्यू नहीं है तो आप देख लें कि एंडिंग डेट 31 जुलाई 2024 है आज से ही प्रॉसेस स्टार्ट कर देए वीडियो देखें अच्छे से और उसके बाद नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ें चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि इसमें जो है क्वालिफिकेशन आयू क्या मांगी गई है सबसे पहले यहां पर फुल टाइम टीचर यानि यहां पर आप लोगों की सैलरी 24,200 है प्लस यहां पर रेजिडेंस आप लोगों को फ्री रहेगा ही इंगलिस टीचर की 2 vacancy है गणि 2 vacancy है विज्ञान की 1 vacancy है आरक्षन की श्रेणी भी आप देख लेए यह जरूर आप लोगों को मेंशन करना होता है अप्लिकेशन फॉर्म में ठीक है कि आप जो है किस आरक्षित वर्ग से हैं कि यहां पर आप देखें कि EWS में कोई भी जो है वेकेंसी नहीं है और अन्य पिष्टा वर्ग में भी नहीं है बाकी जो है इसमें जर्णल कैटिगरी में और SCST में यहां आप देख लें ठीक है निर्धारित योग गेता यहां पर आपके यहां 6-8 ग्लास को पढ़ाने के लिए ही जो है यहां पर फिलाल जो है वेकेंसी आई है कुछ समय बाद आप लोगों को 9-10 की भी वेकेंसी देखने को इसमें मिलेगी तो उसका जो प्रॉसेस है वो बिल्कुल चल ही रहा है 9-10 को पढ़ाने के लिए तो ध्यान जो है आप बिल्कुल वीडियो रेगुलर देखते रहें न्यूस पेपर वगएरा रोज पढ़ते रहें कोई भी इन्फॉर्मिशन होती है चौप से रिलेटिर यहां पर जो है ग मांगा गया है ठीक है हाफ टाइम टीचर्स के लिए यानि इनको जो है बिल्कुल घर जाने दिया जाएगा जैसे चुट्टी हो जाएगी बच्चों की तो घर चले जाएंगे सेलरी भी इनकी कम रहेगी फिजिकल एजुकेशन टीचर की वेकेंसी है कला क्राफ्ट अम संग या डिपेड वाले अपलाए कर सकते हैं कला क्राफ्ट अम संगीत के लिए इस नातक की उपादी के साथ में प्रैसिक्षण उपादी आपकी जो है इन विश्यों में होनी चाहिए कम्प्यूटर सिक्षा के लिए यहां पर ग्रेजुएशन के साथ में बियर्ड ध्यान दें computer teacher के लिए यहाँ पर beard मांग रहे है ठीक है इसके अतरिक्त computer सिख्षा के लिए PZ, DCA, BCA वाले भी apply कर सकते है चौकीदार सहायकरसोया चप्रासी यहाँ पर जो है 8th pass candidate apply कर पाएंगे और इसमें salary आप देखें चौकीदार चप्रासी की 7142 है और चप्रासी की 7100 इसकी भी यही है सायक रसोया की 6433 है कुल जो है अभी vacancy आई है 15 पंद्रा vacancy है और यह vacancy आई है तो vacancy आई है उतरप्रदेश सकार जनपद जहांसी से ठीक है भारी राज्य की कहने इसमें apply कर सकते हैं इसमें केवल महला अभ्यर्ती का ही चैन होगा यह सबी आप जानते हैं पहले होता था जिसमें महला गुरुस दोनों ही आविदन कर सकते थे बट आप नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि पुर्स अभ्यर्तियों के लिए जो नेता जी सुभास चंद्र भोस आवासे विध्याले हैं तो उसमें पुर्स अभ्यर्ति आविदन करते हैं वहाँ पर महला भ्यर्ति भी आविदन करती हैं फिलाल कस्तूर्वा विध्याले में केवल महला भ्यर्ति को ही यहाँ पर रखा जा रहा है यहाँ देखें अगर आप apply करते हैं तो आविदित पद का नाम, किस पद के लिए आप आविदन कर रहे हैं, subject और आरक्षित वर्ग, ये जरूर लिखना है, दूसरा point जो कि आप miss कर देते हैं, आविदन पत्र के साथ में 25 multiplied 10 cm के 2 लिफाफे, ठीक है, जिस पर जो है, खुद का address लगा हो, और dark ticket लगा हो, ये ध्यान में रखना है आप लोगों को, क्योंकि इसी में जो है mistake हो जाती है, IU 25 से लेकर 45 यर तक के candidate आविदन कर सकते हैं, अलग अलग पद और विशयक के लिए अलग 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 आविदन करना होगा, एक लिफाफे में एक ही आविदन पत्र आप रखेंग है, और इसको आपको क्या करना है, ओफिचल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को दे दिया जाएगा, सबसे पहले आप लोग यहां चले आए, यहां पर view के आगे आप लोगों को click here to download, download का option है, इस पर आप लोगों को click करना है, यह पूरा जो है, आप लोगों को notification मिलेगा और इसमें आप लोग तीन पेजों की PDF फाइल है, जिसमें थर्ड नंबर पर यह application form है, इसे आप लोगों को लेना है, इसको fill करना है, सही तरीके से, अपने जितने भी आपके अंक प्रमान पत्र हैं, आपके जितने भी educational document हैं, उनकी photo copy रहेंगे, खुद के sign करेंगे नीचे उनके photo लगाएंगे, और ये दो लिफाफे आप लोगों को आविदन पत्र के साथ में लगाने हैं, एड्रस जो है वो आपको ध्यान में रखना है, ये address यहाँ पर है, कारेले जुला बेसिक शिक्षा, अधिकारी, शिक्षा भवन, कैंपस, कचहरी, चौराहा, जहांसी, उ मैंने आप लोगों को पूरी जानकारी दे दी है, लास्ट डेट जो है आपको बिल्कुल विसेज कर ध्यान में रखनी है, पाँच बजे तक ही यहाँ पर आविदन पत्र आप लोगों के सुईकार किये जाएंगे, ओफिशल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो देखते हैं, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है यहाँ पर आपको मोर लिखा नजर आएगा, इस मोर पर क्लिक करना है, जैसे ही इस मोर पर क्लिक करते हैं, यह देखिए, यह लिंक रहा, ठीक है, ऐसे ही हर वीडि